ग्राउंड ब्रेकिंग सेरेमनी के माध्यम से उत्तर प्रदेश के आकांक्षात्मक जिलों में कई बड़े प्रोजेक्ट्स की शुरुआत होगी। प्रदेश के आठ आकांक्षात्मक जिलों में कुछ एक लाख संतावन हजार छः सौ इकसठ करोड़ से अधिक की परियोजनाओं का शुभारंभ होगा। बता दें कि योगी सरकार ने जेसीबी के माध्यम से प्रदेश के आठ आकांक्षात्मक जिलों का एक लाख तिरपन हजार चार सौ करोड़ की परियोजनाओं को धरातल पर उतारने का लक्ष्य दिया था। इन जिलों को विकास की मुख्य धारा में लाने के लिए योगी सरकार ने जो प्रयास किए हैं, यह उसी का नतीजा है। जीबीसी में परियोजनाओं के शुभारंभ में यूपी के बड़े और औद्योगिक शहर ही नहीं बल्कि आकांक्षात्मक जनपद भी पीछे नहीं है। यूपी का सोनभद्र चंदौली जिला, जो कभी देश में नक्सलियों से प्रभावित हुआ करता था, आज प्रदेश के विकास में अपनी अहम भूमिका निभा रहा है। इसके अलावा डकैतों के आतंक से प्रभावित चित्रकूट और पिछड़ा जिला होने का दंश झेल रहा था। सिद्धार्थनगर, बहराइच, फतेहपुर और बलरामपुर ने बड़ी संख्या में निवेशकों को अपनी ओर आकर्षित भी किया है। पहले इन जिलों में अव्यवस्था और नक्सल दस्यु गतिविधियों के चलते उद्योग जगत यहां बड़ा निवेश कर आते थे। हालांकि अब परिस्थितियां बिल्कुल बदल चुकी है। आपको बता दें, जीबीसी 4.0 के प्रथम फेज में 10 लाख करोड़ की 14,000 से अधिक परियोजनाओं का भूमि पूजन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और मुख्यमंत्री आदित्यनाथ की मौजूदगी में संपन्न हुआ। इस दौरान ऊर्जा से जुड़ी यूपी नेडा की एक सौ बयासी परियोजनाओं भी शुरू हुई हैं। ये परियोजनाएं 1.3 लाख करोड़ से अधिक की हैं। सबसे अहम बात यह है कि योगी राज में बुंदेलखंड नई ऊर्जा का नया ऊर्जालन, ऊर्जाचल बनने जा रहा है। यहाँ अक्षय ऊर्जा से संबंधित 15,000 करोड़ से अधिक की परियोजनाएं धरातल पर उतरने जा रही हैं।
आज हम यहाँ विकसित भारत के लिए विकसित उत्तर प्रदेश के निर्माण के संकल्प के साथ एकजुट हुए हैं। और मुझे बताया गया कि इस समय टेक्नोलॉजी के माध्यम से हमारे साथ यूपी की 400 से ज्यादा विधानसभा सीटों पर लाखों लोग इस कार्यक्रम के साथ जुड़े हुए हैं।
जो लोग टेक्नोलॉजी से हाँ इस कार्यक्रम में जुड़े हैं, मैं मेरे इन सभी परिवारजनों का भी हृदय से स्वागत करता हूं। सात आठ वर्ष पहले हम सोच भी नहीं सकते थे कि उत्तर प्रदेश में भी निवेश और नौकरियों को लेकर ऐसा माहौल बनेगा।
पिछले दस वर्ष में हमारा देश ग्यारहवीं अर्थव्यवस्था से पांचवीं बड़ी अर्थव्यवस्था के रूप में स्थापित हुआ है और आदरणीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व में उनके तीसरे कार्यकाल में भारत दुनिया की तीसरी बड़ी अर्थव्यवस्था बनेगा, इसमें किसी भी प्रकार का कोई संदेह किसी को नहीं। लेकिन हम सब जानते हैं कि यह मोदी जी की गारंटी है, इस पर यूपी को भी यकीन है और पूरा भारत पूरी मजबूती के साथ उनके साथ खड़ा है। इस संकल्प से जुड़ते हुए उत्तर प्रदेश ने स्वयं को वन ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी के अर्थव्यवस्था बनाने का लक्ष्य भी रखा है। इसके लिए हमने स्किल, स्केल और स्पीड पर फोकस किया है। आदरणीय प्रधानमंत्री जी के मार्गदर्शन का मार्गदर्शन हमें प्राप्त हो रहा है और आपका सहयोग मिलता रहा तो यह लक्ष्य निश्चित ही सिद्ध होगा।